राम राम। आज हम श्रीमद् भगवद गीता के अध्याय 18 Moksha Sannyas Yogo का श्लोक 65 संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित समझेंगे। पहला चरण, म के साथ आधा न, मन, म में अ मिक्स करेंगे मना, मन मना, ना दीर्घ बोला जाएगा। भ व दोनों अक्षर पूरी, दोनों में अ मिक्स करेंगे भव। म पूरी के साथ आधा द मद, भ के बाद में लिखा उसका मतलब हुआ आधा क और त पूरा। जो अक्षर पूरा है उस पर मात्रा आएगी, यहाँ पर ओ की मात्रा है तो त पर ओ की मात्रा तो, भक्तो। पहला चरण रिपीट, मन मना भव मद भक्तो। दूसरा चरण, म, म के बाद में लिखा उसका मतलब हुआ आधा द और य पूरा। म के साथ आधा द मद, य पूरे पर आ की मात्रा या, मद्याजी। माँ पर अनुस्वार आधा म माम, न पूरा न में अ मिक्स करेंगे न, म के साथ आधा स नमस कुरु, दोनों मात्रा छोटी कुरु में लंबा नहीं खींचेंगे, नमस्कुरु। दूसरा चरण रिपीट, मद्याजी माम नमस्कुरु। पहला और दूसरा चरण साथ में, मन मना भव मद्भक्तो मद्याजी माम नमस्कुरु। तीसरा चरण, माँ में दोनों अक्षर दीर्घ बोले जाएंगे, व पर आई की मात्रा ये भी दीर्घ बोला जाएगा, वही के साथ आधा श, वैश यसी, मामे वैश्यसी। स आधे त के साथ य पूरा सत्य, शब्द पुराने के बाद य पे अनुस्वार आधा म सत्यम ते। तीसरा चरण रिपीट, मामे वैश्यसी सत्यम ते। चौथा चरण, प्र, प्र का मतलब हुआ प आधा और र पूरा, पी आर ए, प्रति जाने, जा और ने दोनों अक्षर दीर्घ बोले गए हैं। प्रति जाने प्री, प्री में भी प्र का मतलब तो वही हुआ, प आधा र पूरा, र पूरे पर ई की मात्रा तो पी आर आई प्रियो, यू के बाद में अवग्रह लंबा खींचेंगे प्रियोसी में। चौथा चरण रिपीट, प्रति जाने प्रियोसी में। तीसरा और चौथा चरण साथ में, मामे वैश्यसी सत्यम ते प्रति जाने प्रियोसी में। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, मन मना भव मद्भक्तो मद्याजी माम नमस्कुरु मामे वैश्यसी सत्यम ते प्रति जाने प्रियोसी में। एक बार फिर से, मन्मना भव मद्भक्तो मद्याजी मां नमस्कुरु, मामे वैश्यसि सत्यं ते प्रतिजाने प्रियोऽसि मे। श्लोक का अर्थ समझेंगे। श्लोक को देखकर आपको अध्याय नौ का श्लोक याद आ गया होगा। अध्याय नौ का अंतिम श्लोक मन मना भव मद्भक्तो मद्याजी माम नमस्कुरु, ये वही है पहले और दूसरे चरण, सिर्फ तीसरा और चौथा चरण अलग है। अब पहले हम शब्दों के अनुसार अर्थ देखने से पहले हम देखते हैं हमने पिछले श्लोक में क्या सुना था। पिछले श्लोक में हमने सुना था कि भगवान को, भगवान ने जब अर्जुन से शरणागति की बात कही और अर्जुन की शरणागति की बात सुनने के बाद में भी जब कुछ भी उत्तर भगवान को नहीं मिला तो भगवान ने बोला कि मैंने तुम्हें गुह्य से भी गुह्यतर बात, ये शरणागति रूपी जो ज्ञान है ये गूढ़ है, ये बहुत ही अधिक गोपनीय है, लेकिन फिर भी मैंने सखा होने के कारण तुमसे कहा। अब फिर तुम्हारी जैसी मर्जी हो, जैसा तुम चाहते हो वैसा तुम इस पर अच्छी से विचार करके जो तुम चाहते हो वो कर सकते हो। तो जब भगवान से अर्जुन ने ये बात सुनी तो अर्जुन वापस से भगवान से कुछ पूछ भी नहीं पाए कि शरणागति के बारे में या जो भी अच्छे से भगवान ने समझने के बारे में जो भगवान पहले बता चुके हैं, तो उन बातों को अर्जुन भगवान से पूछ भी नहीं पाए और उनके मन में जानने की भाव भी था। तो इस तरह से भगवान ने अर्जुन के मन की बात को जाना और अर्जुन से कहा कि तू मेरा अत्यंत प्रिय मित्र है, इसलिए अब मैं फिर से तुझे वो गोपनीय और सर्वोत्कृष्ट वचन कहूँगा जो कि तेरा कल्याण करने में सहायक बनेंगे। क्या है वो वचन, वो हम आज के श्लोक के माध्यम से जानेंगे। पहले शब्दों के अनुसार अर्थ, मन मना, मन मना यानी मुझ में मन लगाने वाला, मतलब मुझ में मन वाला। भव हो जा, मत भक्तो, मद यानी मेरा, भक्तो यानी भक्त, मद्याजी, मद्याजी यानी मेरा पूजन करने वाला, माम मुझे, नमस्कुरु नमस्कार कर, मामे वैश्यसी, ये कैसे शब्दों में विभक्त होगा, मामे वै, तो माम धन एव, माम यानी मुझे, एव यानी ही। अब देखिए व पर आई की मात्रा है तो दो मात्रा हो गई, तो माम धन एव तो बन गया और एक बन गया एष्यसी, तो माम यानी मुझे हो गया, एव यानी ही और एष्यसी यानी प्राप्त हो जाएगा। सत्यम यानी सत्य, ते तेरे सामने, प्रति जाने प्रतिज्ञा करता हूँ, प्रियोसी, प्रियोसी में जो अवग्रह उससे क्या बन जाएगा असी, तो प्रिय यानी अत्यंत प्रिय, असी यानी है, मैं यानी मेरा। पूरा अर्थ क्या निकला?
मेरा भक्त हो जा, मुझ में मन वाला हो जा, मेरा पूजन करने वाला मुझे नमस्कार कर, मुझे ही तू ऐसा करके प्राप्त हो जाएगा। ये मैं तेरे सामने सत्य प्रतिज्ञा करता हूँ, क्योंकि तू मेरा अत्यंत प्रिय है। तो भगवान ने इस तरह से अर्जुन को संतुष्ट कर दिया, क्योंकि जब भगवान ने ऐसे कहा ना कि मैंने तो तुम्हें सब बात कह दी, अब जैसा तुम चाहते हो वैसा करो, ऐसा हमें भी कोई एकदम से कह देता है कि अब तुम्हारी मर्जी हो जैसा करो, तो फिर हमें थोड़ा सा ऐसे अक्ल आती है कि जो अगले ने बोला है वो मेरे हित की बात है, तो मुझे उस पर विचार करना चाहिए, है ना। ऐसा हम सबके साथ होता है, वही अर्जुन के साथ हुआ। तो फिर अर्जुन ने शरणागति रूपी ज्ञान को और जानना चाहा, तो भगवान ने अब अर्जुन की और साथ में हम सबके हित की बात बोली कि हमें क्या करना है, हमें भगवान का भक्त बनना है, हमें अपने मन को भगवान में स्थिर करना है, हमें पूजन भगवान का करना है और हर समय भगवान को नमस्कार करना है, जिससे कि हम भगवान को प्राप्त हो सके। ऐसा कहकर भगवान ने कहा कि ये मैं बात तुम्हें सत्य प्रतिज्ञा से कहता हूँ कि अगर तुमने ऐसा किया तो तुम मुझे ही प्राप्त होगे, क्योंकि मैं तुम्हारे कल्याण की बात कह रहा हूँ, तुम मेरे अत्यंत प्रिय हो, इसलिए मैं तुम्हें ये गोपनीय ज्ञान बता रहा हूँ कि ऐसा करने से तुम मुझे ही प्राप्त हो जाओगे। अब थोड़ा सा इन शब्दों के अर्थ को और डिटेल में समझेंगे। पहली बात बोली भगवान ने, मेरा भक्त हो जा। मेरा भक्त हो जा मतलब कि तू ये मानना छोड़ दे कि मैं ये शरीर हूँ, बस अपने आप को ये मान लें कि मैं भगवान का हूँ। इस तरह से जो हमने इस शरीर को अहमता दे रखी है, इसको महत्व दे रखा है, उसको बदलकर हमें भगवान का बन जाना है, भगवान की शरणागति को स्वीकार करना है, भगवान का भक्त होना स्वीकार करना है। इसके बाद में जैसे ही हमने अपने को भगवान का मान लिया तो स्वतः हमारा मन भगवान में लगने लग जाएगा, क्योंकि हम जिसके होते हैं हमारा ध्यान उनकी तरफ होता ही है। इस संसार को, इस शरीर को हम अपना मानते हैं, इसलिए हर समय इसके बारे में चिंतन चलता है। जब हम इस बात को स्वीकार कर लेंगे कि हम भगवान के हैं, ये शरीर, ये संसार कुछ नहीं है, ये सब असत्य है, केवल मैं जो हूँ वो भगवान का हूँ। अगर फिर भी हमारा शरीर और संसार से चिंतन नहीं हटता तो ये सब कुछ भी भगवान का ही है, या भगवान ने ही अलग-अलग स्वरूप धारण कर रखे हैं। तो ऐसा भाव रखने पर हर समय केवल और केवल भगवान का ही चिंतन होने लगेगा। भगवान के ही नाम, गुण, प्रभाव, लीला, ये सब हमारे मन में विचार आते रहेंगे। इसके बाद में मद्याजी, मद्याजी यानी था कि तुम मेरे पूजन करने वाले बन जाओ। पूजन करने वाले का मतलब क्या हुआ कि जब हम अपने आप को ये मान लेंगे कि हम भगवान के हैं, तो ऐसे हम संसार का जो भी सारा काम करेंगे वो सब हम ये भाव रख कर करेंगे कि हम ये सारा काम करके भगवान का पूजन कर रहे हैं, भगवान की सेवा कर रहे हैं। क्योंकि अभी भी हमने एक बात जानी कि हम अगर इस शरीर संसार को असत्य नहीं मान सकते तो हम ये तो मान ही सकते हैं कि ये सब कुछ भगवान ही है, भगवान ही अलग-अलग स्वरूपों में है, चाहे मुझे नहीं दिखता पर ये है तो भगवान ही। ऐसा महाराज जी अपने सत्संग में कई बार बताते हैं कि ये जो कुछ भी दिख रहा है वो सब कुछ भगवान ही है। ऐसा मानने पर हम जब इस संसार के लिए कुछ भी कर रहे हैं तो वो भगवान का पूजन करना ही हुआ, भगवान की सेवा ही हुई। तो इस तरह जो इतने दिन हम लोग ये मान रहे थे कि मैं शरीर हूँ और इस शरीर से जो लोगों का काम कर रहा हूँ वो एक भगवान के पूजन में बदल गया, क्योंकि मैं भगवान का हूँ और भगवान का होने के कारण जो भी मैं काम कर रहा हूँ वो भगवान का काम कर रहा हूँ, और ये इस तरह से भगवान का पूजन या भगवान की सेवा है। इसके बाद में माम नमस्कुरु यानी भगवान के चरणों में प्रणाम करना। तो हर समय जब हम इस संसार का काम करते हुए ये भाव रखेंगे कि हम भगवान की सेवा कर रहे हैं, तो इस सेवा करते हुए हमारा ध्यान हर समय भगवान के चरणों में स्थिर है कि मैं बस भगवान के चरणों में पड़ा हूँ और भगवान की सेवा करने का मौका मुझे बार-बार मिल रहा है। इसलिए संसार में जितना काम करने को हमें अधिक मिले उतना हमें अधिक प्रसन्न होना चाहिए कि हमें भगवान सेवा करने का मौका दे रहे हैं। जबकि वास्तविकता तो ये होती है कि जब हम इस संसार का काम करते हैं तो हम उकता जाते हैं कि सारा काम मुझे ही करना पड़ता है, जबकि सही बात यह है कि भगवान ने हम पर कृपा की है जो इस संसार का काम करने के लिए नहीं, बल्कि इस संसार को भगवान का स्वरूप मानकर भगवान की सेवा पूजन करने का मौका हमें प्रदान किया है। केवल मंदिर में आधा घंटा बैठकर किया गया पूजन पूजन नहीं है, बल्कि इस संसार को भगवान का स्वरूप मानकर हर समय भगवान के चरणों में स्थिर रखकर, भगवान के चरणों में अपना मन लगाकर, भगवान के गुण लीला का ध्यान करके, भगवान की सेवा मानकर इस संसार का काम करना वास्तविक भगवान का पूजन है। तो ये भगवान ने हम सबके लिए सरल और सुगम साधन बता दिया है। तो बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है ये, इसको और हम साधक संजीवनी के माध्यम से जान सकते हैं। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपकी शरण में हूँ, आप कृपा करें, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।